से क्या होगा? कदम कदम चलते हुए उस अवस्था तक पहुँचना है। तो पहली मंजिल शील है। जो शील ही पालन नहीं करता, वो कोरी उसकी बातें करता है निर्वाणिक अवस्था की। कैसे पाएगा निर्वाणिक अवस्था? पहली मंजिल शील है और दूजी मंजिल ध्यान। तीजी प्रज्ञा पुष्टि की, प्रज्ञा में पुष्ट हो जाए, सचमुच स्थित प्रज्ञा हो जाए तो अंतिम पद निर्वाण। तो निर्वाण प्राप्त होता है, साक्षात्कार होता है। मैल उतारते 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 जब सफ़ाई करते हैं, हम इस कमरे की सफ़ाई करें, इस पर झाड़ू लगाएँ तो जो मोटे मोटे कचरे हैं, वो पहली बुहारी में दूर नहीं हो जाएँगे। दूसरी बार उससे सूक्ष्म उससे सूक्ष्म, फिर उसको पानी से धोएँगे तो उससे भी सूक्ष्म। यूँ स्थूल से शुरू करके सूक्ष्म सूक्ष्म सूक्ष्म, सारी गंदगी दूर होगी। तो पहले मोटे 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 कर्म संस्कार दूर हो जाएँ, ऐसे कर्म संस्कार जो कि हमको अधोगति की ओर ले जाने वाले हैं। साधना करते करते पहली बार निर्वाण का साक्षात्कार हुआ। कब होगा? जबकि वो सारे कर्म संस्कार जो हमको अधोगति की ओर ले जाने वाले हैं, सबकी सफ़ाई हो गई। निर्वाणिक अवस्था की अनुभूति हुई। तो उस तरह के कर्म संस्कार सारे समाप्त हो गए और उस तरह के कर्म संस्कार बनाने का स्वभाव समाप्त हो गया। अब नए कर्म संस्कार उस प्रकार के बना ही नहीं सकता जो अधोगति की ओर ले जाए, नरक की ओर ले जाए, पशु पक्षी की ओर ले जाए, कर ही नहीं सकता। मुक्ति मिली ना? तो उस अवस्था से मुक्ति मिली, अधोलोक से मुक्ति मिली। अब ये व्यक्ति अधोलोक में नहीं जा सकता। एक तो ये हुआ और एक स्रोत में पड़ गया। अब ये व्यक्ति मुक्त होगा ही सारे लोकों से। ये तो अधोलोक से मुक्त हुआ, आगे जाके सारे लोकों से मुक्त होगा। श्रोतापन्न, मुक्ति के स्रोत में पड़ गया। ऐसा व्यक्ति अधिक से अधिक एक जन्म में अथवा सात जन्म में नितांत मुक्त अवस्था को प्राप्त कर ही लेता है। धीमे धीमे चले, कोई इसी जीवन में नहीं तो धीमे धीमे चले, मुक्त हो गया, पशु जीवन से मुक्त हो गया, नरक जीवन से मुक्त हो गया, अधोगति से मुक्त हो गया। तो अब मरने के बाद जीवन तो है, तो या तो मनुष्य जीवन मिलेगा या देव जीवन मिलेगा, देवलोक या मनुष्य लोक। वो धारा चली आ रही है, पिछले जन्म से अपने को सफ़ाई करने का काम चला आ रहा है, वो स्वभाव चला आ रहा है। तो और सफ़ाई करते करते ये जो मनुष्य लोक में और देवलोक में अधिक से अधिक सात जन्म, अब वो सफ़ाई करते करते सात जन्म भी नहीं, बस अधिक से अधिक एक ही जन्म, बाकी सफ़ाई हो गई। तो ऐसा व्यक्ति सकदागामी एक ही बार आएगा। इस काम लोक में, माने मनुष्य लोक में और देवलोक में एक ही बार आएगा।
और सफ़ाई चलती रही चलती रही। तो अनागामी, अब वो मनुष्य लोक और देवलोक में भी नहीं जन्म ले सकता, अनागामी आ नहीं सकता यहाँ पर, केवल ब्रह्मलोक में जन्मेगा। और वहाँ से भी मुक्त हुआ तो अरहंत हो गया। नत्थिदानी पुनर्भवती, अब और जन्म होने वाला नहीं है। अब वो उस अवस्था पर पहुँचा, निब्बाणं परमं सुखं, ऐसी शीतलता, ऐसी शांति, ऐसा सुख। जन्म मरण का जो चक्कर है वो दुखदाई है। उसको कहा कि जब तक ये जन्म मरण का चक्कर चल रहा है तब तक दुख ही दुख है, इसके बाहर निकल जाओगे। <clears throat> तो सही माने में मुक्त हुए, दुखों से मुक्त हुए, आर्य हो गए, सही माने में आर्य हो गए। और जो इस अवस्था में नहीं पहुँचे वो अनार्य हैं, कोई हो।